क्या जेब को प्यास नहीं लगती? एक बार मुल्ला एक अमीर आदमी के यहाँ शादी पर गया। प्रीति भोज शुरू होने में अभी समय था। सारे मेहमानों को मिठाइयाँ, कुछ मेवे और नमकीन पेश किया जा रहा था। वे समूहों में बैठे आनंद ले रहे थे। वे हल्के फुल्के खाने के साथ बातें कर रहे थे और मज़े ले रहे थे। मुल्ला ने सोचा, अगर मैं अभी भारी खाना खा लूँगा तब मैं प्रीति भोज का मज़ा नहीं ले पाऊंगा। इसलिए मुल्ला ने केवल कुछ मेवे ही लिए। जैसे ही उसने एक बादाम को मुंह में डाला, उसने एक मेहमान को एक प्लेट में बहुत से मेवे लेकर बैठे देखा। मेहमान यह देखने के लिए कि कोई उसे देख तो नहीं रहा, चारों ओर देख रहा था। उसने एक मेवों की मुट्ठी भरी और अपनी जेब में डाल ली। मुल्ला हैरान था। दोबारा से उस मेहमान ने वही किया। मुल्ला उठा और अपने हाथ में पानी का एक जग लेकर उसके पीछे खड़ा हो गया। उसने उसकी जेब खींची और उसमें पानी डालना शुरू किया। मेहमान को गुस्सा आ गया। वह चिल्लाया, ये क्या मूर्खता है? क्या तुम पागल हो गए हो? देखो तुमने क्या किया है। यह मेरा नया कोट है, ये पूरा गीला हो गया है। सारे मेहमान उनकी तरफ देखने लगे। मुल्ला ने कहा, तुम्हारी जेब भूखी थी, इसलिए इसने इतने मेवे खाए। अब इसे प्यास भी लगी होगी, इसीलिए मैंने तुम्हारी जेब को पीने के लिए पानी दिया था। सारे मेहमान हैरान थे। मुल्ला ने चांद को बचाया। एक बार मुल्ला पूर्णिमा की रात में एक गांव में जा रहा था। तेजी से चलते हुए वह जल्दी ही गांव की सीमा तक पहुंच गया। उसने राहत महसूस की और कहा, ओह, भगवान का शुक्र है। गांव की सीमा पर एक पुराना कुआं था। मुल्ला ने सोचा, देखूं तो सही कि इसमें कितना पानी है। मुल्ला ने कुएं पर पहुंचकर नीचे झांका।
उसने दुख से कहा, हे मेरे भगवान, चांद तो कुएं में गिर गया है, पानी भी बहुत ठंडा होगा। अगर चांद जम गया तो, या फिर ये पानी में पिघल जाएगा। मुझे इसे बाहर निकालना ही होगा। मैं इसके साथ एक गेंद की तरह खेलूंगा। मैं इसे ऊंचा उछालूंगा और ये आकाश में पहुंच जाएगा। तब मुल्ला घर से एक लंबी रस्सी लेकर आया। उसने इसे एक फंदे की तरह बांधा और कुएं में नीचे लटका दिया। वह चिल्लाया, अरे चांद, डरना मत, इस रस्सी को जोर से पकड़ो, मैं तुम्हें बाहर खींच लूंगा। दुर्भाग्यवश रस्सी कहीं और फंस गई और मुल्ला ने इसे बाहर निकालने की बहुत कोशिश की, पर कोई सफलता नहीं मिली। उसने सोचा, चांद बहुत भारी है, मुझे इसे पूरी ताकत से खींचना होगा। उसने अपना पैर किनारे पर जमाया और रस्सी को पूरी ताकत से खींचा। जैसे ही रस्सी वहां से छूटी, मुल्ला तेजी से चीखता हुआ गिर पड़ा। जब वह गिरा तो उसका सिर जमीन से जा टकराया। मुल्ला भौचक्का रह गया और कुछ देर के लिए उसने स्वयं को कमजोर और बेहोश महसूस किया। कुछ समय बाद मुल्ला ने अपनी आंखें खोली और वह क्या देखता है कि आकाश में गोल और चमकीला चांद चमक रहा था। मुल्ला यह देखकर खुश हो गया। उसने स्वयं से कहा, मैंने खुद को कष्ट तो पहुंचाया है, लेकिन कोई बात नहीं, मैंने चांद को तो बचा लिया। मैंने इसे कुएं में से खींच लिया है और इसे आकाश में भेज दिया है और अब यह ऐसे दिखाई दे रहा है जैसे मेरा धन्यवाद कर रहा हो।